बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। प्रेगनेंसी का वो लक्षण जो कि इमीडिएट बहुत जल्द ही दिखाई देने वाला लक्षण होता है। चलिए इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले लक्षण की, जो कि बहुत इनिशियल डेज़ में जैसे ही आप संपर्क में आते हो उसी के कुछ दिनों के बाद से ये सिम्टम्स आपको दिखने शुरू होते हैं। मैं बताने वाली हूँ यहाँ पे निषेचन होने का सिम्टम्स, यानी कि जब एग और सेल आपस में फर्टाइल होते हैं तो जो वो सिम्टम्स दिखता है वो कैसा होता है, कैसा होता है उसका लक्षण। तो आपका जब एग और सेल यानी कि उस वक्त कब दिन होगा, ओवुलेशन के टाइम में, ओवुलेशन के दिन के बाद के दिनों में, यानी कि ओवुलेशन जैसे जिस दिन एग रिलीज़ हुआ, आप कंसीव करने के लिए आपने ट्राई किया, अब उस दिन हो सकता है या फिर एक दिन के बाद हो सकता है या फिर दो दिन के बाद भी हो सकता है। मैक्सिमम लेके चलिए तो तीन दिन लेके चल सकती है। नॉर्मली जब बॉडी अच्छे से काम करते रहता है तो निषेचन तीन दिनों में हो ही जाता है। तो यहाँ पे तीन दिनों को अगर लेके चले या फिर इमीडिएट भी हो सकता है, जिस दिन आपने ट्राई किया है उसके अगले दिन या उसी दिन भी निषेचन हो सकता है। तो जब भी ये निषेचन होगा आपके बॉडी में, जिस भी फेलोपियन ट्यूब में होगा, यानी कि अंडा जिस भी फेलोपियन ट्यूब में इंतज़ार करता रहेगा सेल का, जैसे कि दाएं वाले में या फिर बाएं वाले में, यानी लेफ़्ट या राइट वाले में, जिस भी फेलोपियन ट्यूब में वो उपस्थित रहेगा वहाँ पे सेल जाके उसके साथ मीट करेगा और फर्टाइल करेगा। तो जो फर्टाइल करता है तो आपको किसी एक साइड पेट के हल्का सा दर्द महसूस होगा। आपको ओवुलेशन के टाइम में भी वो दर्द महसूस होता होगा, जब एग रिलीज होके फेलोपियन ट्यूब में आता होगा तब भी ये हल्का हल्का दर्द आपको महसूस होता होगा। सेम जब आपको ऐसा लगेगा कि आप कांटेक्ट में रही हैं और उसके अगले दिन या उसी कुछ घंटे के बाद से आपको वो हल्का सा दर्द महसूस हुआ, तो हो सकता है कि वो निषेचन होने का लक्षण है। उसके बाद हो सकता है कि ब्रेस्ट में हल्का हल्का सा टिकलिंग जैसा फील हो, सेंसेशन जैसा फील हो, यानी कि ब्रेस्ट में हल्का सा इचिंग जैसा फील होने लगे, ये भी निषेचन होने के ही लक्षण में आता है। बॉडी बेसल टेम्परेचर में बिल्कुल हल्का सा चेंज होगा, इतना हल्का होगा कि हो सकता है कि आपको मालूम ना चले, लेकिन हल्का सा आधे डिग्री का ये एक डिग्री का आपको हल्का सा राइजन अप महसूस होगा। तो ये भी निषेचन होने के लक्षण में ही आते हैं। अब इसके बाद इम्प्लांटेशन होता है, जिसमें कि छः से लेके बारह दिनों का वक्त लगता है। तो इम्प्लांटेशन के सिम्टम्स को पहचानने के लिए आपको छः से बारह दिन के बीच में अपने बॉडी को नोटिस करना पड़ेगा कि कौन-कौन से सिम्टम्स आपको दिख रहे हैं। पेट के निचले हिस्से में हल्का सा दर्द महसूस होना, ये दो से तीन घंटों तक बना रह सकता है या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो दिनों तक बना रह सकता है। उसके बाद स्पॉटिंग हो रही है या नहीं, कई महिलाओं को स्पॉटिंग भी होती है प्रेगनेंसी से पहले, तो ये पक्के तौर पर प्रेगनेंसी का लक्षण माना जाता है। डेट के आपको बहुत पहले महसूस होगा। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।